असलावेकम बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज हम सफा नमबर 24 पढ़ेंगे सफा नमबर 24 पे हमारे पास दिया गया है पढ़िये, लिखिये और रंग भरिये ठीक है? पहले हम शोशे की प्रेक्टिस करेंगे ठीक है? इस चीज को क्या बोलते है? शोशा ठीक है? पहले हम इस पे पैंसल फेरेंगे इस तरीके से शोशे की उपर पैंसल फेरे मेरे साथ? इस तरीके से बिलकुल लाइन से बाहर नहीं आना चाहिए यह हम किस चीज की प्रेक्टिस करेंगे? शोशों की इस चीज की? शोशों की ठीक है? इस तरीके से हम शोशों की प्रेक्टिस कर रहे हैं इसे क्या बोलते है? शोशा क्या बोलते है? शोशा इसी तरह अगली लाइन में भी हम शोशे की प्रेक्टिस करेंगे? ठीक है? इस तरीके से हम शोशों की प्रेक्टिस करेंगे? इस तरह हम अगली लाइन में भी हम शोशे की प्रेक्टिस करेंगे ठीक है? ये किस चीज का शोशा? ये हा का शोशा हो गया? उसके साथ हम या मिलाएंगे कौन सी या है ये? बड़ी या ये हा का शोशा हो गया? ये बड़ी या हो गई इसी तरह हम इसमें भी पैंसल फेरेंगे इस तरीके से ठीक है इस तरीके से हम पैंसल फेरेंगे किस चीज का शोशा है ये हा का हा के शोशे को इस तरह लिखा जाता है ये चीज जो है हम शोशे के तोर पर इस्तिमाल करेंगे और फिर हम इसके साथ बड़ी या को मिलाएंगे आख्री लाइन में देखें आप हा का शोशा हो गया हमने इसके साथ बड़ी या मिलाइ और नीचे हमने हा का कुंडा मिलाया इसको कुंडा बोलते है ठीक है हा का कुंडा जब हमने मिलाया तो क्या लवज हमारे पास बन गया है क्या लवज बन गया है हा का शोशा ठीक है बड़ी या फिर हा का कुंडा तो क्या बन गया है ये हा का शोशा, ये हमने बढ़िया, क्यों पर पैंसल फेरी, फिर नीचे हमने हा का कुंडा लगाया, तो क्या लवज हमारे पास बन गया, है, क्या लवज बन गया, है इसी तरह हम इस है पे भी पैंसल फेरेंगे, हा का शोशा, बढ़िया, फिर हा का कुंडा, क्या लवज बन गया, है इसी तरह फिर लिखेंगे हम, हा का शोशा, बढ़िया, और हा का कुंडा, क्या लवज बन गया, है इस चीज को किस के लिए इस्तिमाल किया जाता है जुमला मुकमल करने के लिए हम है का इस्तिमाल करते हैं किस चीज का इस्तिमाल करते हैं है का ठीक है जिस तरह हमने पीछे पड़ा था ये ये किस चीज की शकल दीगी ये आम की ये आम है देखा बचो जमला मुकमल हो गया हमारे पास ये आम है ये देखें है का लवज लिखावा है इसी तरह हम यहां पे भी पैंसल फेरेंगे ठीक है हे का शोशा फिर बड़ीया फिर हे का कुंडा क्या लवज बन गया है इसी तरह हम यहां पे खुझ से इस तरीके से लिखेंगे ठीक है नीचे हम हा का कुंडा लगाएंगे क्या लवज बन गया है क्या लवज बन गया है इसी तरह हम यहां पे भी है का लवज खुद लिखेंगे इसी तरह खाली सत्रों में आपने है के लवस को लिखना है खुद से ठीक है और हमेशा याद रखना है आपने कि कोई आप से पूछे है का लवस किस चीज़ के लिए इस्तिमाल होता है जुमला मुकमल करने के लिए हम है का इस्तिमाल करते हैं और ये का इस्तिमाल कब करते हैं जब हम किसी चीज़ की तरफ इशारा कर रहे हो तो हम ये का इस्तिमाल कर रहे हैं जिस तरह हम आम की तरफ इशारा कर रहे हो और हमें जुमला मुकमल करना हो तो हम कैसे कहेंगे ये आम है ठीक है इसे आपने याद करना है और इसके उपर आपने लिखाई करनी है ठीक है पैंसल फेरनी है और खुद से भी आपने लिखना है इसको शुक्रिया